देखो इस बात तो बहुत सीरियस है, लेकिन क्योंकि इस चैंपना बात है थोड़ी light way में, थोड़ी fun way में करते हैं, तो उस चीज का भी धियान रखा जाएगा, लेकिन वीडियो में आगे भावनाव में बैक है, अगर मैं थोड़ा सा गरम हो जाओ तो उसको थोड़ा समान क्योंकि आज मेरे अंदर का passionate cricket fan चीखने वाला है, वर्ल्टेस चैंपेंशिप हारने के बाद, इंडियन क्रिकेट बरबाद हो रही है, डिस्ट्रॉय हो रही है, अभी इसका कुछ नहीं हो सकता, कैसे, क्यों, सच में है, अपने सौरव गांगली ने वर्ल्टेस चैंपेंश अल्मोस सारी दुनिया के जो वर्ल्ट क्लास प्लेयर्स है वो इस आईपेल में खेलते हैं, तो कॉम्पूटिशन भी तगड़ा होता है, वहीं अगर हम थोड़ा वर्ल्ट कप को देखे, तो थोड़ी हलकी फुलकी टीमें आ जाती है, वहाँ पे, तो कह सकते हैं कि शुरु टेस्ट चैंपेंशिप हार है, सबसे पहले जो ब्लेम है वो आईपेल पे आगे, जैसे मैं आपको प्रिछली वाली वीडियो में भी कहा था, मजे सब ने लूटे, लेकिन तब किसी ने कुछ नहीं बोला जब आईपेल चल रहा है, टेस्ट चैंपेंशिप की हार के बाद स टूर्णमेंट चलता है, जो प्लेयर से बहुत बीजी हो जाते हैं, उनको रेस्ट नहीं मिलता, लेकिन या आईपेल हमारे प्लेयर्स को बहुत बहुत दर डिस्ट्रैक्ट भी करता है, उनका फोकस क्रिकेट से हटके कहीं और भी जाता है, बात देखी जा तो बिल्कुल सह करते हैं, जो बैन हो गई है, बहुत ही नहीं है, हाँ उन पार्टी में अब होता क्या था, उसके बारे में, चलो, चोडो, अब आज से 10 या 15 साल पहले के क्रिकेट टाइम से कंपेर करोगे, तो उस ताइम पर जादा ऐसे कोई कमर्शल, एट, इतना सब कुछ नहीं होता था तो उनका काम होता था, प्रैक्टिस करना, अपने मैच में फोकस करना, रन बनाना, जीत की खुशियां बनाना और घर जाके सो जाना, लेकिन आज के टाइम में प्लेयर्स शूट्स भी कर रहे हैं, कमर्शल एड भी बना रहे हैं, ट्रेवल भी कर रहे हैं, एधर दो बहुत तक लगाता है, बुरी चलती है, उसके बाद जो फैंस भीगो के मारेंगे न, शुबमन गिल को, ऐसे ऐसे पुराने ट्वीट्स और फोटोस लेके आएंगे न, ये क्रिकेट से सन्याज तो बात में होगा, कई सोचल मीडिया से पहले सन्याज ना ले ले, वैसे स्वात तो मिल गया होगा गिल को, जब उन्हेंने अंपायर पे ट्वीट किया था और उसके बाद फाइन भी आ गया इसे से, अब मेरी बाते सुनके लग रहा होगा कि अभी क्या भी आईपेल को बंद कर दो, अब आईपेल नी होना चाहिए, वरना हमारे इंडियन क्रिकेट खराब हो अब देखो, रोई शर्मा खुद कह रहे थे कि भाई हमको थोड़ा सा टाइम का मिला प्रेक्टिस करने के लागा, अगर थोड़ा सा जादा होता तो बात अलग होती, इवन उन्हेंने ये भी कह दिया कि जून में ना कराओ ड़ुटी सी फाइनल हमेशने जून में ही करवा अब खुद ही सोच लो, अगर IPL का टाइम इस दौरा ना होता जब WTC का फाइनल था, तो रोई शर्मा को शायद ही बात कहने की जूरत ही नहीं पड़ती, एक वैसे बहुत बोल्ड डिसिजन भी हो सकता है BCCI का कि पूरे साल पर IPL कराओ ही मत, अरे अरे ये क्या बोल दिया और WTC के फाइनल में सिफ 9 दिन का अंतर तो भाई, ये बात किसी की दिमाग में पहले कैसे नहीं आए कि 9 दिन में जो प्लेयर से कैसे सुचेशन में अड़ाप्ट कर सकते हैं, मत अब एक तो पहले ही पूरे ही पूरे वालमोस्ट दो महने आईपल T20 फास क्रिकट खेल के आ एक तो economy हमारी देश की बहुत अच्छी होती है, jobs बहुत सारी बन जाती है, बिल्कुल सा समझे हो, stadium के बहारी जो गरीब लोग है वो कुछ ना कुछ बेच रहे हैं, जिसको stadium में जाके supporters लेके जा रहे हैं, फ्लैक हो गया है फिर अपने face पे पेंट कर, अरे छोटा सभी एक मिलते हैं, हाँ, इसका एक counterpoint है कि सिर्फ IPL के basis पे Indian cricket team नहीं बनाई जा सकती है, पहले का time मुझे याद है, जब एक World Cup खता होने के बाद, अल्रेडी BCCI की preparation शुरू हो जा देथी, कि अब जो next World Cup होगा ना, हम इस team को prepare करेंगे, ऐसा कुछ balance होगा, लेकि अब अब अचाना मिल जाएगा, हाँ, कई बार ऐसे भी होता है कि domestic performance के बाद IPL में अच्छा खेलने की वज़े से फिर Indian team में selection होता है, लेकिन direct IPL से कुदा आना वो थोड़ा सा ही नहीं है, 11 players की team होती है, हर एक player की वज़े से पूरे team का balance बनता है, तो एक player को निकाल के किसी अचानक से नह player क को लेके आना थोड़ा गडबड हो जाता है, माम लाख कि team game है या कोई individual sport तो है नहीं, ऐसा ही ना कर लो भाई कि ICC का अगर कोई बड़ा event होने वाला है, तो जो players वहाँ पे खेलने वाले है, वो already किसी और tournament ने participate करेंगे ही और अगर वो participate नहीं करेंगे, तो फिर अपनी practice प के लिए यह जो IPL इसमें catalyst का काम कर रहा है, IPL की वज़े से और ज्यादा बढ़ रहा है, क्या है, यह हम लोग Indian team के नहीं, बलकि Indian team के players के fan बनते जा रहे है, इसको समझाने के लिए मैं आपको लेके चलता हूँ, Twitter के टटूरों पर, हाँ इनको मैं Twitter के टटूरों ही बोलता ह करी, उसके बाद भी जो credit है, वो धोनी को मिल रहा है, कोई धोनी को credit stealer बता रहा है, धोनी ने कित्ती centuries मारी है World Cup में, फिर भी credit धोनी पर ही जा रहा है, अब इन part time वाले cricket fans को कौन समझा है, कि भाई, रोनाल्डों से हम यह expect नहीं करते है, कि वो जाके defend करे है, उनका काम goal कर भाई, धोनी ने कितनी बार खुद अपने interviews में कहा दिया है, कि मैं जादा over exposure चाहता ही नहीं, इसी वज़े से उन्होंने उस बात को explain भी किया था, कि जब वो कोई trophy जीतते हैं, तो वो क्यों खुद सामने नहीं जाते हैं, वो क्यों बाकी players को मौका देते हैं, क्योंकि वो अज़े काफी exposure में है, तो बाकी players को भी shine करने का मौका मिलना चाहिए, आज गौतम कंभीर की बात कोई समझने वाला, ना आज से 100 साल बात जाके गौतम कंभीर की बात कोई समझेगा, जो बात बोलते हैं, क्यों सिर्फ धोनी के बारे में बात हो रही है, मतलब मैं खुद ध बड़ी टॉम है जो मैं कह रहा हूँ कि मैं धोनी का फैन हूँ क्योंकि काफिसाय लोग जब मुझे बोलते हैं कि मैं आपका फैन हूँ, अच्छा क्या सोच रहो इसका फैन? अरे भाही मेरा एक मिलन वाला चैनल भी है, रेसल चैटर तो वहाँ पर थोड़ी बात है इज़ फिर मैं टुटर पर दुबारा गया, मैंने सर्च किया चोकली, आप क्यूंकि चोकली डाला ही था टुटर पर तो फिर क्या ही होना था? कोई उनकी World Test Championship knock की बात कर रहा, कोई कहा रहा है जब RCB से खेलते हैं तो कैसा reaction और इंडिया से खेलते हैं तो कैसा reaction देश के लिए ऐसा पैसो के लिए ऐसा, हादे तो भाई साब तब हो गई, जब आप ट्विटर पर सर्च करोगे वड़ा पाओ, तो वड़ा पाओ की जगा, आपको रोहिश शर्मा के ट्वीट्स मिलेंगे बाई, ये फॉरन से कोई सर्च करेगा वड़ा पाओ, तो वो तो कन्फिस हो जाएग इस बिलकुल अलग था, रोल इसमें IPL का भी बहुत बढ़ा है, लेकिन गलती इसमें IPL की नहीं है, IPL को देखने वाले फैंस की है, जो RCB पसंद करता है, वो इंडिन क्रिके टीम में रोहिश शर्मा को पसंद नहीं कर सकता, फिर जो धोनी को CSK में पसंद करता है, उसके ल चोकली और रोहित वड़ा पाव शर्मा, किसी का कोहली है चोकली और रोहित वड़ा पाव शर्मा, ध्यान दे लो अब जरा नैशनल टीम पे भी, क्योंकि अब नहीं जहला जाता है ट्रॉमा, मजा आए वीडियो में तो अभी लाइक और सब्सक्राइब कर देने इस चैनल क ऐसे और वीडियो उसके लिए तब तक आप जिन्दगी के मज़े लो वरना पता है ना इस जिन्दगी आप से मज़े लेगी